subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल हाई टेकिंफो में तो दोस्तो आज हम आपके लिए एक और अन्बॉक्सिंग वीडियो लेकर आए है और आज हम अन्बॉक्सिंग करने वाले एक 10.1 इंच का टैबलेट जिसको मैंने मात्र 5000 रुप में परचेस किया है तो दोस्तो चलिए इसका अन्बॉक्सिंग शुरू करते हैं तो दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपर पैकेजिंग बहुत जवरदस्त करी गई है तो दोस्तो इसके अंदर है हमारा 10.1 इंच का टैबलेट और इसके साथ दोस्तो हमको एक कवर भी दिया गया है तो दोस्तो मात्र 5000 रुपे में आपको 10.1 इंच का टैबलेट और साथ ही में आपको कवर भी मिल जाता है तो दोस्तो यहाँ पर इस बॉक्स पर कुछ भी मेंशन नहीं है तो दोस्तो चलिए अब हम इस बॉक्स को उपन करके देख थे कि इस बॉक्स के अंदर हमको क्या क्या मिलता है तो दोस्तो यह है हमारा 10.1 इंच का टैबलेट तो इस टैबलेट को हम पहले साइड रखते हैं और देखते हैं और क्या क्या एक्सेसनिस हमको इसके अंदर मिलती है इसके साथ दोस्तों पर एक यूजर मैंडूल मिली है यह यूजर मैंडूल दोस्तों इंग्लिश में है और साथ ही एक चार्जिम अडप्टर मिला है तो दोस्तों नहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको 2M का चार्जर मिल जाता है तो 2M के चार्जर के वज़े से यह टाबलेट को काफी जल्ली चार्ज करेगा यहाँ पर हमको एक और USB to Micro USB केबल मिली है और यहाँ पर हमको एक स्टाल्स भी दिया गया है और साथ ही हमको दोस्तों एक स्कृन ब्रोटक्टर भी मिल जाता है तो दोस्तों इस केबल की मदद से आप अपने टाबलेट में पैं ड्राइब, USB मावस, USB कीबोर्ड लगा सकते हैं So let's keep all these accessories aside for a while तो दोस्तों जैसे के आप देख सकते हैं इसके साथ हमको क्या क्या accessories मिलती है तो आपको में इस सब भी accessories को side रखते हैं तो दोस्तों ये है हमारा 10.1 इंचिस का टाबलेट और साथ ही दोस्तों इस टाबलेट की एक हासे आते हैं इस टाबलेट में आप अपने SIM भी लगा सकते हैं और साथ ही आप इसमें अपना microSD काइट भी लगा सकते हैं तो दोस्तों ये टाबलेट डूल SIM सपोर्ट करता है तो दोस्तों पहले मैं आपको इस टाबलेट का आवर व्यू दिखा देता हूँ तो यहाँ पर आप micro USB केबल लगा सकते हैं चार्जिंग के लिए और यहाँ पर बैक में यहाँ पर रेर कैमरा दिया गया है और साथ यहाँ पर LED फ्लैश भी आपको मिल जाता है और यहाँ पर दोस्तों डूल स्पीकर मिल जाते हैं आपको और दोस्तों इस टाबलेट के राइट साइड में आपको पावर ओन आउव की मिल जाता है और यहाँ पर दोस्तों 3.5 mm audio jack मिल जाता है आपको और यहाँ पर दोस्तों टाबलेट का माइक राइट साइड में दिया गया है और फ्रेंट में दोस्तों यहाँ पर फ्रेंट कैमरा मिल जाता है आपको एक टाबलेट के सेंटर में और यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर एक बटन दिया गया है I think यह बटन प्रेसिबल नहीं है I think capacity बटन है यह तो आप हम इसको बूट करके देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर memory card पहले से लगा हुआ है तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इस tablet के साथ हमको 64GB के memory card free मिल जाता है और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आप दो sim लगा सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह tablet dual sim सपोर्ट करता है और साथ ही यहाँ पर आप अपने memory card भी लगा सकते हैं तो दोस्तों चलिए अब हम इस tablet को बूट करते हैं इस tablet को बूट करने के लिए दोस्तों आपको इस power on up की को कुछ seconds तक प्रेस करकर रखना है तो आप देख सकते हैं टैबलेट बूट हो गया है और यहाँ पर आप android की ब्रैंडिंग देख सकते हैं दोस्तों 10.1 इंचेस की स्क्रीन होने के वज़े से टैबलेट काफी बढ़ा है आप देख सकते हैं इस टैबलेट को मैं अपने एक हास से नहीं पढ़ पार हो इसके लिए इस टैबलेट को पकड़ने के लिए दोस्तों मुझे आपने दोनों हाथों के यूज करना पड़ र तो सबसे पहले दोस्तों हम इस टैबलेट का आप आउट फॉन सेक्शन देख लेता है तो जैसे के आप देख सकते हैं यह एंडरोइट 6.0 ओपरेटिक सिस्टम पर वर्क करता है तो दोस्तों जैसे के मैं इस बटन की बात कर रहा था यह कैपेसेटिव बटन है दोस्तों यह आपको दिखने में लगएगा कि यह बटन प्रैसेबल है लेकिन यह बटन प्रैसेबल नहीं है यह कैपेसेटिव टैच बटन दिया गया है इसमें तो दोस्तो काफी premium looking tablet है ये दोस्तो मात्र 5000 रूपर में आपको ये tablet मिल जाता है तो हब हम इसका storage section देख लेते हैं तो दोस्तो अस tablet की phone storage की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमको 58.77 GB हमको मिल जाता है phone storage में और दोस्तो अस tablet के साथ में 64 GB का एक micro SD card मिला है तो आप देख सकते हैं आपको 64 GB आपको 62.44 GB आपको available है तो दोस्तो आप देख सकते हैं काफी premium looking tablet है दोस्तो ये तो अगर आप दोस्ते एक tablet purchase करने की सोच रहें तो I don't think इससे better tablet आपको मिलेगा तो दोस्तो यहाँ पर आप camera quality देख सकते हैं ये with flash लिया गया है और ये picture without flash मैंने ले है तो दोस्तो camera quality आप देख सकते हैं ठीक ता camera qualities में आपको मिल जाती है आपको मिलेगा आपको मिलेगा देख सकते हैं क्यांपको मिलेगा आपको मिलेगा लड़ाए तो दोस्तों यहाँ पर आप इस tablet का ant2 bench वमार की score देख सकते हैं दोस्तों यह score काफी okay score है काफी ठीटा की score है यह मैं यह नहीं कहुत अच्छा score है लेकिन काफी अच्छा score है दोस्तों यह तोस्तों अच्छा कि शर्स प्राथ लग में, क कर सकते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप सुन सकते हैं यह speaker काफ की loud speaker है और दोस्तों आप इस tablet से calling भी कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप पर dialer लेकिन दोस्तों भी मैंने इस tablet में कोई भी sim नहीं लगाई है मजब्दल के काल भी कर सकते हैं तो दोस्तों तबलेट को कवर में डाल के देखते हैं किस परकार से यह tablet देखेगा तो दोस्तों यह tablet कुछ इस परकार से दिखेगा कवर में डालने के बाद गो किता हुआं और आघसे दोस्तो वकाइओ आज पीजी के लिए हैलफल होगी और अगर आपको यह अच्छे लगी तो प्लीज आप इस वीड़ों को शेयर जरूर कीजिए गरर आपको ज़ली सब्सक्राइब के लिए, निजी के दिएक लाद को अब आद को नेकानकेश, और आप सब्सक्राइब करने पर आप बैल आइकन को वीडियों दबा दीजेगे ताकि सबसे पहले आप वारे वीडियों देख सेकें तो दोस्तो नमस्कार